HCHTTISGARH में कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट से निपटने के लिए स्वास्थ्य विभाग ने अपनी तैयारियाँ तेज कर दी हैं। प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री टी एस सिंहदेव ने विभागीय अधिकारियों की बैठक में ओमिक्रॉन संक्रमण को रोकने के उपायों पर विस्तार से चर्चा की। विभागीय अधिकारियों ने बताया कि अब तक देश में ओमिक्रॉन संक्रमण से कुल 415 मामले सामने आए हैं, जिसमें से 115 रिकवर हो चुके हैं। बैठक के बाद मीडिया से चर्चा करते हुए स्वास्थ्य मंत्री श्री सिंहदेव ने कहा कि छत्तीसगढ़ में फिलहाल कोरोना संक्रमण की स्थिति नियंत्रण में है। वहीं ओमिक्रॉन की आशंका से निपटने के लिए भी सभी आवश्यक कदम उठाए जा रहे हैं। श्री सिंहदेव ने बताया कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के निर्देशों के अनुरूप छत्तीसगढ़ राज्य में विदेशों से आने वाले व्यक्तियों की स्क्रीनिंग कर क्वारंटाइन किया जा रहा है।
पिछले चार हफ्तों में जो छत्तीसगढ़ में पॉजिटिविटी रेट आ रहा है दशमलव एक चार, दशमलव एक पाँच, दशमलव एक तीन, दशमलव एक चार, तो ये, आ, एक से भी नीचे है। हमारे यहाँ बाहर से जो नागरिक आए हैं उनमें पाँच एक सौ, आ, पॉजिटिव जो, आ, पाँच सौ लोगों की जो टेस्ट हुई है, पाँच पॉजिटिव पाए गए हैं। तो ये करीब एक प्रतिशत का लक्षण दिखा रहा है कि बाहर से जो लोग आ रहे हैं वो छत्तीसगढ़ में रहने वाले कोरोना से ग्रसित होने वाले की तुलना में ज्यादा दिख रहा है कि जो बाहर से आ रहे हैं तो उनको हमको स्क्रीन करना है, आ, कैसे वो फैला ना पाए, उनके माध्यम से कोरोना जाने अनजाने अगर छत्तीसगढ़ पहुँच रहा है तो हमारे मोहल्लों में, हमारे शहरों में, आ, अन्य क्षेत्रों में ये फैले ना, उसकी तरफ ध्यान देना है। और कोविड प्रोटोकॉल ये अभी भी सबसे आवश्यक और सबसे जरूरी कदम है अपनाने का।
स्वास्थ्य मंत्री श्री सिंहदेव ने कहा कि हम सभी को कोरोना की दूसरी लहर के अनुभवों को ध्यान में रखकर महत्वपूर्ण कदम उठाने हैं। मास्क के उपयोग को बढ़ावा देना, भीड़-भाड़ वाले इलाकों में जाने से बचना, होम आइसोलेशन और चिकित्सालय के मध्य एक बेहतर नीति का निर्माण कर व्यवस्था को सुदृढ़ करना है, जिससे कि आमजनों को संभावित ओमिक्रॉन संक्रमण से बचाया जा सके। वहीं रायपुर स्थित एम्स अस्पताल के director doctor Nitin M Nagarkar ने दूरदर्शन समाचार के साथ विशेष बातचीत में बताया कि भले ही ओमिक्रॉन वायरस को डेल्टा वेरिएंट से कम खतरनाक कहा जा रहा है, लेकिन इससे बचाव के लिए भी हम सभी को पूरी गंभीरता से प्रयास करना होगा।
और जैसे और भी जैसे वायरल डिजीजेज में पाया गया था वैसे ही होता है। इसमें भी सांस लेने की तकलीफ हो सकती है, अ, जुकाम भी हो सकता है, बाकी बुखार, बॉडी एक, पेट में दर्द, ये जो कॉमन सिम्टम्स है ये हर एक में देखे जाते हैं। जबकि ये डेल्टा वेरिएंट से ये कम इनके सिम्टम्स देखे गए हैं, लेकिन एक इंडिविजुअल से, एक मरीज से दूसरे आदमी में ये जल्दी फैलता है, तो उसकी ट्रांसमिसिबिलिटी अधिक है डेल्टा या बाकी जो वेरिएंट्स थे उसके कंपैरिजन में। हालाँकि जो उसके सिम्टम्स हैं माइल्डर है, वीकर है, तो हो सकता है थोड़ा कंफ्यूजन हो, इसलिए जो मरीजों को तो एहतियात बरतना और अगर ऐसा कुछ हो तो जाके जरूर अपना जाँच कराए, टेस्ट कराए, ये सबसे बेहतर होगा।
डॉक्टर नागरकर ने कहा कि छत्तीसगढ़ में फिलहाल ओमिक्रॉन के गंभीर मामले नहीं देखे गए हैं, लेकिन राज्य सरकार के साथ मिलकर एम्स अस्पताल द्वारा भी इससे निपटने के लिए सभी जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं।